एयर इंडिया और इंडिगो ने बांग्लादेश के लिए रद्द की उड़ानें, जारी की हेल्पलाइन। बांग्लादेश की स्थिति को देखते हुए एयर इंडिया और इंडिगो ने बांग्लादेश के लिए जाने वाली फ्लाइट्स को कैंसिल किया है। एयर इंडिया ने हेल्पलाइन नंबर भी जारी किए हैं। बांग्लादेश में आए संकट के बाद भारत अपने नागरिकों को लेकर पूरी सतर्कता बरत रहा है। इस कड़ी में एयर इंडिया ने बांग्लादेश जाने वाली कई उड़ानों को रद्द कर दिया है। इस संबंध में एयर इंडिया ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया। एयर इंडिया ने एक्स पर लिखा, बांग्लादेश में उभरती स्थिति के मद्देनजर हमने ढाका आने जाने वाली उड़ानों का संचालन तत्काल प्रभाव से रद्द किया है। स्थिति पर हम लगातार नजर बनाए हुए हैं। ढाका से आने जाने उन यात्रियों की मदद कर रहे हैं जिनकी फ्लाइट टिकट कंफर्म थी। जारी की हेल्पलाइन। एयर इंडिया ने जानकारी देते हुए कहा, रिशेड्यूलिंग और कैंसलेशन चार्ज में हम एक बार की छूट भी दे रहे हैं। हमारे मेहमानों और चालक दल की सुविधा हमारी सर्वोच्च प्राथमिकताओं में से एक है। अधिक जानकारी के लिए हमें शून्य एक एक छः नौ तीन दो नौ तीन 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 बटा शून्य एक एक छः नौ तीन दो नौ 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 पर संपर्क कर सकते हैं। वहीं इंडिगो ने ढाका के लिए कल 6 अगस्त की अपनी सभी उड़ानों को रद्द कर दिया है। कई ट्रेनें भी हुई रद्द। बांग्लादेश में जारी बवाल के बीच रेलवे ने भी ट्रेन कैंसिल करने का फैसला किया है। इस कड़ी में भारत से बांग्लादेश जाने वाली ट्रेनों को मंगलवार 6 अगस्त तक कैंसिल कर दिया गया है। कई रिपोर्ट में ये भी कहा जा रहा है कि ट्रेन सेवा मंगलवार के बाद भी रद्द रह सकती है। ये ट्रेनें हुई रद्द। ट्रेन नंबर तेरह हजार एक सौ नौ बटा तेरह हजार एक सौ दस कोलकाता ढाका कोलकाता मैत्री एक्सप्रेस स्वामित्व रेलवे यार 19 जुलाई 2024 से 6 अगस्त 2024 तक कैंसिल। ट्रेन नंबर तेरह हजार एक सौ सात बटा तेरह हजार एक सौ आठ कोलकाता ढाका कोआ मैत्री एक्सप्रेस स्वामित्व रेलवे बांग्लादेश 19 जुलाई 2024 से 6 अगस्त 2024 तक कैंसिल। ट्रेन नंबर तेरह हजार एक सौ उनतीस बटा तेरह हजार एक सौ तीस कोलकाता खुलना कोलकाता बंधन एक्सप्रेस स्वामित्व रेलवे यार 19 जुलाई 2024 से 6 अगस्त 2024 तक कैंसिल। तेरह हजार एक सौ इकतीस बटा तेरह हजार एक सौ बत्तीस Dhaka new Jalpaiguri Dhaka Mitali express स्वामित्व रेलवे एन एफ आर इक्कीस जुलाई 2024 से कैंसिल। दिल्ली में बढ़ी सुरक्षा।